हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे c tech channel में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए Microsoft Excel 2007 का वीडियो लेकर आया हूं और इसमें आपको बताऊंगा डेली मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाना कि आप किस तरह से इसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, चलते हैं और excel शीट पे और काम करते हैं और बनाते हैं प्रोग्रेस रिपोर्ट। और फ्रेंड्स, हम कंट्रोल से शीट को जूम कर लेते हैं जितना जूम कर सकते हैं, और यहाँ से ऊपर से लगभग 15 कॉलम को मर्ज कर देते हैं और इसमें हम टाइप करते हैं हेडिंग, जो हमारा शीट का हेडिंग है डेली मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्रेस रिपोर्ट। और इसका साइज फ्रेंड्स हम दे देंगे ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि हेडिंग है तो अच्छा लगना चाहिए, और इसे हम बोल्ड कर देते हैं। ओके, उसके बाद में हम यहाँ से एक और रो को मर्ज कर लेते हैं और इसमें हम डेट टाइप करेंगे। फ्रेंड्स, जैसे वन जनवरी 2021, मैं इस तरह से टाइप कर रहा हूँ, बीच में कुछ स्पेस वगैरह नहीं दे रहा हूँ, तो इस तरह से मैं टाइप कर देता हूँ जो भी डेट है एक जनवरी 2021। और फ्रेंड्स यहाँ से चलिए इसको हम यहाँ से आउट बॉर्डर दे देते हैं और इसमें भी आउट साइड बॉर्डर दे देते हैं। ओके, इसमें हम टाइप करते हैं प्रोडक्ट कोड, कि प्रोडक्ट कोड क्या है। प्रोडक्ट कोड, इसका साइज जो है हम यहाँ से रख लेंगे लगभग 14 और इसका साइज इतना हम दे देंगे इस तरह से। प्रोडक्ट कोड डबल क्लिक करेंगे, ऑटो एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद में item in pieces, item piece में है तो पीसेस कर सकते हैं, आइटम इन पीसेस। और चाहे तो हम इसको सबको एक बार सेलेक्ट कर लें और सेलेक्ट करके यहाँ से साइज 14 कर दें, जिससे क्या होगा कि हर एक 14 साइज में टाइप होगा। तो यहाँ से डबल क्लिक, ऑटो एडजस्ट। उसके बाद में आइटम नेम, क्या आइटम नेम क्या है, ठीक है। उसके बाद टोटल आइटम, कि टोटल आइटम कितना बनना था आज, मतलब टोटल प्रोडक्शन कितना है तो आज का कितना बनना चाहिए एक दिन का प्रोडक्शन, तो वो लिख देते हैं। ओके, टोटल आइटम हो गया। इसके बाद में यहाँ पर वर्क कंप्लीट इन परसेंटेज, मतलब कितना परसेंटेज आज वर्क कंप्लीट हो गया। तो यहाँ से वर्क कंप्लीट हमारा हो गया जो भी है, जितना परसेंटेज रहेगा। इसके बाद में अब हम स्टेप वन से लेकर स्टेप टेन, मतलब जितना भी प्रोसेस है अपना आइटम प्रोसेसिंग का, मतलब कितने स्टेप से जाके हमारा आइटम कंप्लीट होता है, प्रोसेस कंप्लीट होता है पूरा मैन्युफैक्चरिंग का, तो उतना हम स्टेप बना लेंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए टेन स्टेप बना लेता हूँ। स्टेप वन, और इसको इस साइड में ले जाता हूँ, देखता हूँ कि ये क्या कॉपी होता है यहाँ से इस तरह से। तो यहाँ से ऐसे हमने इसको ऐसे कर लिया, ठीक है। तो देखिए दस स्टेप बन गया।
अब जो जो भी स्टेप होगा हम यहाँ से इसको ऐड कर लेंगे। तो क्या करेंगे, इसको साइज़ को थोड़ा सा इसको रहने, इतना ही रहने देते हैं और इस साइज़ को थोड़ा सा इतना बढ़ा लेते हैं। ओके, और इसमें क्या करते हैं, इसको हम कर देते हैं मर्ज। ठीक है, प्रोडक्ट कोड इसमें हम सेंटर में टाइप कर देंगे, जैसे कि ए वन इसका प्रोडक्ट कोड है, तो और इसको यहाँ से मर्ज कर देंगे। एक ही हमें बनाना होगा, बाकी पूरा सीट ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा। आइटम इन पीस, तो आइटम जो भी आइटम है यहाँ पर हमारा एक ग्राफ हम बना लेते हैं, यहाँ पर आइटम इन पीस रहेगा। तो आइटम नेम, तो आइटम नेम जो भी है हम इसको यहाँ से मर्ज कर देते हैं और सेंटर कर देते हैं। टोटल आइटम कितना है इसको भी मर्ज कर देते हैं और सेंटर कर देते हैं। और वर्क कंप्लीट कितना परसेंट है तो इसको भी मर्ज करके सेंटर कर देते हैं। अब फ्रेंड्स इस साइड में हमें स्टेप बनाना है, तो आइटम नेम अगर अलग अलग लिखना होगा हमें, तो साइज देखिए यहाँ से थोड़ा सा छोटा करते हैं। आपको दिखाते हैं ये साथ में सबको अप्लाई कैसे कर सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि इस तरह से सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, और सिलेक्ट करके जैसे इसमें कोई कलर फिल करना है तो हम इसमें कलर फिल कर देते हैं। जैसे कोई भी लाइट कलर फिल करना है, हमने लाइट कलर फिल कर दिया और ऑल बॉर्डर दे दिया। ओके, और इस सब में भी हम जाते हैं यहाँ से और ऑल बॉर्डर दे देते हैं। ठीक है, इसमें भी कोई कलर फिल करना है तो हल्का लाइट इसमें भी हम फिल कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स हमें कई आइटम के लिए बनाना है तो हमें बार बार ये काम ना करने पड़े, इसलिए हम इसको इस तरह से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके और इस तरह से नीचे ड्रा कर देंगे। जितना ड्रा करेंगे उतना सीट तैयार हो जाएगा। देखिए प्रोडक्ट कोड आपको हटाना है तो आप हटा दीजिए, अपने मर्जी से भी टाइप कर सकते हैं बाद में इस तरह से। तो हमारा हो गया। अब हम पहले में फार्मूला लगा लेते हैं, या फिर हम ऐसे भी कर सकते थे, बार बार प्रोडक्ट कोड आइटम पीस ना आए इसलिए हम इसको कंट्रोल जेड कर ले एक बार कर लेते हैं इस तरह से, क्योंकि ये जो लाइन बार बार ना आए स्टेप वन स्टेप टू, तो इसलिए देखिए सिर्फ आप इतना ही सिलेक्ट कीजिए, इसको हटा लेते हैं, डिलीट कर लेते हैं, सिर्फ आप इतना सेलेक्ट कीजिए। यदि आपको ऊपर वाला हेडिंग बार बार लाना नहीं है तो हमने इतना सेलेक्ट कर लिया और क्लिक करके इस तरह से ड्रा कर दिया नीचे की ओर। तो देखिए ये पूरा ग्राफ तैयार हो गया। अब हमें इसमें लिखना है प्रोडक्ट कोड, तो ए वन प्रोडक्ट कोड है। एग्जाम्पल के लिए आइटम पीस जो भी है तो उसका हम पिक्चर यहाँ पे लगाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे, पिक्चर, और डेस्कटॉप पे जो भी है एक यहाँ से इसे ले लेते हैं और इंसर्ट कर लेते हैं। ठीक है, और इसको पिक्चर को हम इस बॉक्स में रख लेते हैं। फ्रेंड्स हम इस पिक्चर पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से जाएंगे साइज एंड प्रॉपर्टीज़ पे। उसके बाद में देखिए यहाँ पर आएगा प्रॉपर्टीज़, तो यहाँ पर दिखा हुआ move but do not size with cell, तो हम इस पर सेलेक्ट कर लेंगे move and size with cell और क्लोज कर देंगे। और इससे क्या हुआ कि जब हम यहाँ से सेल को छोटा करेंगे तो देखिए पिक्चर छोटा हो जाएगा, जब सेल को बड़ा करेंगे तो पिक्चर यहाँ से ऑटोमेटिक इस पर ऑटो एडजस्ट हो जाएगा इसके हिसाब से। तो इस तरह से हो जाएगा। अब आइटम नेम, तो जो भी फ्रेंड्स आइटम नेम है हम यहाँ पर आइटम नेम टाइप कर देते हैं, उससे बोल्ट है। और टोटल आइटम आज कितना प्रोडक्शन जनरेट होना चाहिए था, कितना प्रोडक्शन कंप्लीट होना चाहिए था, तो 2000 का टारगेट है हमारे पास। ओके, और जितना स्टेप है हमारे पास, जैसे स्टेप में हेड है सबसे पहले हेड बनना चाहिए, उसके बाद में सेंक होना चाहिए, उसके बाद में जो जो स्टेप होता है प्रोसेस का हम वो टाइप कर लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए फाइनल स्टेप पैकिंग, और इसमें एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए 1800 तो हमारा हेड बन गया, 1800 सिंक हो गया, थ्रेड भी हमारा 1800 हो गया, आज का राउंड भी 1800 हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स पॉलिश है, तो पॉलिश का काम प्रोडक्शन आज डाउन हो गया तो 1500 मान लीजिए। और सबका क्या कीजिए कि सबको एक बार सेलेक्ट करके, जैसे बार बार ना करने पड़े, सेंटर और सेंटर, ठीक है, इस तरह से। और फ्रेंड्स टोटल यहाँ पे पैकिंग हुआ है 1500, क्योंकि पॉलिश जब 1500 तो पैकिंग में 1500 होगा, तो मतलब इतना हुआ। अब हमें यहाँ पर निकालना है परसेंटेज कि टोटल कितना परसेंट कंप्लीट हुआ, तो इसके लिए हमें फार्मूला लगाना होगा। साथ में हम इफ एरर लगा लेते हैं, जिससे बीच में गैप रहते एरर ना आए। तो यहाँ पर टाइप करते हैं is equal to if error bracket start, average के अकॉर्डिंग लगाएंगे हम, तो एवरेज एवरेज ब्रैकेट स्टार्ट, और क्या करेंगे हम कि यहाँ से लेकर यहाँ तक सेलेक्ट कर लेंगे और शिफ्ट से ब्रैकेट क्लोज करेंगे, गुना का साइन डालेंगे और 100, क्योंकि परसेंटेज निकाला तो 100 डिवाइडेड किसके अकॉर्डिंग निकलेगा, तो ये जो आइटम यहाँ डाला हुआ है टोटल आइटम, तो इसे डी फोर से, okay, D four comma if error हटा, इफ एरर का वैल्यू ब्लैंक रखने के लिए inverted comma start, inverted comma close, bracket close, और यहाँ से करेंगे हम एंटर। तो फ्रेंड्स देख लीजिए कि पचासी परसेंट हमारा वर्क कंप्लीट हुआ, क्योंकि 1500 है, 2000 का टोटल आइटम था तो 1500 है, तो यहाँ पर पचासी परसेंट कंप्लीट हुआ है। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि इसको परसेंटेज में रखें, जैसे परसेंटेज हो, तो यहाँ पर क्लिक करके परसेंटेज करेंगे, तो देखिए परसेंटेज पे क्या है, पचासी सौ आ गया परसेंटेज। तो इसके लिए हम फार्मूला को सही करने के लिए लास्ट में जाएंगे और डिवाइडेड कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे 100 से और एंटर कर देंगे, तो देखिए पचासी परसेंट आ गया। यदि आपको जीरो लास्ट का हटाना है तो आप हटा लीजिए। इस तरह से नेक्स्ट आइटम रहेगा तो इस तरह से हम टाइप कर लेंगे ए टू, और साथ में जो पिक्चर लगाना होगा हम यहाँ से लगा लेंगे। बाहर जा रहा है तो इस पर क्लिक करके और रैप टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, एक ही लाइन में हो जाएगा। और जो भी हमारा प्रोडक्शन जितना भी एक दिन का उतना कर लेंगे, और परसेंटेज के लिए हम यहाँ से क्लिक करके इसे ड्रॉ कर देंगे। परसेंटेज अभी इन वैल्यू आ रहा है, तो फ्रेंड्स परसेंटेज में वैल्यू आ रहा है क्योंकि हम लास्ट में यहाँ पर डिवाइड 100 लगाए हैं, तो वैल्यू आ रहा है इसमें, तो वैल्यू ना शो कर रहे हैं, इसलिए हम इस फार्मूले में जो लास्ट में डिवाइड हटा लगाए हैं इसको हटा देते हैं, ठीक है। और यहाँ से क्लिक करके इसको जनरली रख देते हैं और इसे क्लिक करके इसे नीचे कॉपी कर देते हैं, सब में अप्लाई कर देते हैं, ब्लैंक रहेगा। उसके बाद में इसमें हम डेटा टाइप कर लेते हैं, जो भी स्टेप है प्रोसेस का, प्रोसेसिंग का। तो फ्रेंड्स हमने सारा स्टेप यहाँ पर नोट कर लिया, और जो भी प्रोडक्शन है 1500 है तो मान लीजिए 1500 कंप्लीट हो गया सब में।
देखिए तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर शो कर रहा है और यहाँ पर चौदह सौ पैकिंग हो गया। तो फ्रेंड्स हमारा जो ये स्टेप है ये कंप्लीट है, लेकिन यहाँ पर जीरो जीरो ज़्यादा आ रहा है तो यहाँ पर इसको हम माइनस में डाल देंगे इस तरह से। इस तरह से हमारा काम कर रहा है। फ्रेंड्स ये डेली वाइज है, मतलब आपको पर डे बनाना होगा, लेकिन ये इतना डिजाइन करने की ज़रूरत नहीं है। आप राइट क्लिक कीजिए इस पर और यहाँ से कॉपी का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, व्यू कॉपी, मूव और कॉपी, उसके बाद में move to end create copy, ठीक है, और ओके कर दीजिए। तो सेकंड वाला सीट जो होगा, देखिए फर्स्ट और यहाँ से फर्स्ट और लास्ट है, तो इसमें जो डेटा है बस वो डेटा को आप डिलीट कर दीजिए इस दिन का, क्योंकि ये सब तो जो company में काम होता है एक ही जैसा प्रोडक्शन चलता रहता है काफ़ी दिन तक, तो ये सब बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगा। आप सिर्फ डेटा को डिलीट कर दीजिए या फिर अगले दिन टाइप कर दीजिए। आप पूरा डेटा को टाइप करते जाइए, पर डे सीट बनाते जाइए। एक सीट पे आप पूरा साल का भी रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं अपने डेट मंथ डालकर पर डे का। तो सीट मैंने बनाया है, ट्राई करके देख चुका हूँ, काम करता है, लेकिन काफ़ी लॉन्ग प्रोसीजर है। तो पहला स्टेप को मैंने इस वीडियो में बताया है। मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो पे। यदि अच्छा रिस्पॉन्स रहा, अच्छा लाइक रहा, तो आगे वाला वीडियो भी मैं कोशिश, कोशिश क्या बना हुआ है, बस डिजाइन किया हुआ है, आप लोगों के सामने लाना है। तो फ्रेंड्स मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग इसको अच्छा सपोर्ट करेंगे, शेयर वगैरह करेंगे। तो फ्रेंड्स बताइए कि आज आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।